नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज के वर्ग में हम आ, वर्ग पांच के गणित के पाठ धारिता यानी कैपेसिटी की चर्चा करेंगे। मेरे घर में एक बच्चा है छोटा सा, जिसका नाम है गुल्लू। जब उसकी मम्मी दूध लेकर आती है इस ग्लास से तो सीधे इनकार कर देता है, लेकिन जब इस ग्लास से लाती है तो पी लेता है बेमन से, क्योंकि उससे दूध पसंद नहीं है। क्या आप बता सकते हैं कि क्यों? चलिए गेस कीजिए। बिल्कुल सही आपने गेस किया। चूंकि उससे दूध पसंद नहीं है तो ये छोटे ग्ला, वाले ग्लास से पी लेता है, लेकिन इससे तो बिल्कुल ही नहीं पीता है, क्योंकि इसमें दूध कम आता है और इसमें दूध ज्यादा आता है। तो यदि किसी बर्तन में दूध, पानी, तेल जितना अटता है वह उस बर्तन की धारिता कहलाती है, या इंग्लिश में कहें तो कैपेसिटी कहलाती है। और धारिता की मानक इकाई है लीटर, और इसकी छोटी इकाई है, यानी धारिता की छोटी इकाई है मिलीलीटर। एक किलो लीटर बराबर एक हजार लीटर, एक लीटर बराबर दस डेसीलीटर, एक डेसीलीटर बराबर दस सेंटीलीटर, एक सेंटीलीटर बराबर दस मिलीलीटर और एक लीटर बराबर एक सौ सेंटीलीटर होता है। अब हम लोग सीखेंगे कि किस तरह से लीटर को मिलीलीटर में बदला जाता है। तो कुछ उदाहरण की सहायता से ये हम सीखेंगे। पहला उदाहरण हम लेते हैं तेरह लीटर। इस तेरह लीटर को मिलीलीटर में बदलना है। तो अभी हमने जैसे देखा था एक लीटर बराबर एक हजार मिलीलीटर।
मिलीलीटर। तो एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं तो तेरह लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, होंगे? तो स्पष्ट रूप से हम लोग तेरह को गुना करेंगे कितने से? एक हज़ार से। तो ये हमारा हो जाएगा तेरह हज़ार मिली लीटर। अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं। तीन लीटर तीन सौ मिलीलीटर को मिलीलीटर में बदलना है। तो इसमें दो भाग है इसका, यहाँ लीटर है, यहाँ मिलीलीटर। तो हम आ, लीटर को बदलेंगे, ये तो ज्यों का त्यों मिलीलीटर रह जाएगा। तो ये तीन लीटर को हम बदलते हैं पहले, तीन गुना एक हज़ार और जोड़ ये वाला तीन सौ मिलीलीटर, तीन सौ, ये क्या है? मिली लीटर। ये क्या हमने किया? तीन गुना एक हज़ार, ये तीन लीटर को हमने मिलीलीटर में बदला और ये तीन सौ मिलीलीटर तो ज्यों का त्यों है। तो ये तीन गुना एक हज़ार, ये हो गया हमारा तीन हज़ार और जोड़ तीन सौ, ये पूरा है मिली लीटर। तो ये हो गया तीन हज़ार तीन सौ मिली लीटर। तो इस तरह से हम लोग लीटर को मिलीलीटर में बदलते हैं। कई बार हमको मिलीलीटर को लीटर में बदलने की आवश्यकता होती है। तो आइए हम देखते हैं कि मिलीलीटर को लीटर में कैसे बदलते हैं। एक उदाहरण पहला हमारा है, आ, ये है 1135 मिलीलीटर को लीटर में बदलना है। तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं? 1135 को हम इस तरह से लिख सकते हैं, 1000 जोड़ 135। हम जानते हैं कि 1000 मिलीलीटर बराबर 1 लीटर होता है, तो इस 1000 मिलीलीटर के जगह हम लिखेंगे 1 लीटर और ये तो 135 मिलीलीटर है। तो ये हमारा हो गया 1 लीटर और 135 मिलीलीटर। हम दोनों तरह से लिख सकते हैं, एक लीटर जोड़ 135 मिलीलीटर या एक लीटर 135 मिलीलीटर। एक और प्रश्न लेते हैं और स्पष्ट हो जाएगा। 3405 मिलीलीटर, इसे हमें बदलना है लीटर में, तो इसे पुनः हम लिखते हैं 3000 मिलीलीटर जोड़ 405 मिलीलीटर। तो ये हमारा हो जाएगा 1000 मिलीलीटर में एक लीटर होता है तो 3000 में हो जाएगा 3 लीटर और ये 405 मिलीलीटर। तो ये हो गया हमारा 3 लीटर 405 मिलीलीटर। तो आज की इस कक्षा में हमने क्या सीखा? धारिता के बारे में। धारिता की मानक इकाई क्या है, इसके छो-, इसकी छोटी इकाई क्या है, मिलीलीटर से लीटर में कैसे बदलते हैं और लीटर से मिलीलीटर में कैसे बदलते हैं। आशा है कि आज के कक्षा में जो भी पढ़ाई हुई आपको समझ में आ गया होगा। अब आपने अभ्यास पुस्तक के जो अभ्यास दिए हुए हैं उन सभी प्रश्नों को आप बनाएं। धन्यवाद।